यह है स्ट्राटो लॉंच एरक्राफ्ट या फिर रॉक बेखने से साल लग रहा होगा मानो दो प्लेंज को आपस में जोड़ दिया गया है इस एरक्राफ्ट की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि इसकी मदद से सेटेलाइट लॉंच करना बहुत ही ज्यादा आसान हो जाता है इस प्लेंग की मदद से 250 टन के पेलोड को 11 किलोमेटर उपर तक भीजा जा सकता है जहां से बागी की डिस्टेंस रॉकेट खुद तये कर सकता है कमपनी के नुसार इसकी मैक्सिमम टेक ओफ वेट कैपसिटी 590 टन्स की है इस प्लेंग का विंग स्पैन 385 फिट में फिला हुआ है जो की दुनिया में सबसे लंबा है इसके अंदर 6 PW4046 टर्बोफैन इंजिन्स लगे हुए हैं जो इसे 850 किलोमेटर पर रावर तक की स्पिट पर वाइट कर सकते हैं इसका जो नाम है रोक वो लिया गया है अरेवियन मिथलोजी सिन बात के एक बर्ड से वो बर्ड बड़े बड़े हाथियों जानवरों को भी बड़ी ही आसानी से उठा लेती थी और वहीं से इसे भी रोक नाम दिया गया